हाँ तो देखो अभी बहुत इंपोर्टेंट कोश्चन है ऐसे डाइप के कोश्चन हम पहले भी कर चुके हैं तो अभी श्रीच को अम लोग देख रहे हैं जरा मेरे साथ देखो आप लोग ठीक है तो देखो क्या है यह कोश्चन है आपके पास 10 इंवर्स अब यह है कि सारा कुश्च दे रख है तो साइन और कोश्च कभी भी प्लस माइनस में दिखे तो हमेशा आपको एक फार्मला बनाने एक प्रोशेश करनी होती है जैसे कि मैं यहां लिख देता हूं कि 10 इंवर्स 10A प्लस भी देख लो ठीक है जब 10A माइनस भी दे माइनस अब ऑपर माइनस उसके कॉररस्पोंडरिंग नीचे उलिटा इन दोनों फार्मला में एक चिछ को मैं यहां पर बन है तो ऐसा कुछां सों यहां बनाना होता है के ऊसके बाद जो भी फार्मान निकल किया आता हो हम लोगीए कर सकते हैं तो यहां पर कंणी ही इडिट बाए अगज दिवाइड नुमेरेटर एंड डिनॉमेरेटर नुमेरेटर दिनॉमेरेटर को मैं बी कोज एक्स से डिवाइड कर रहा हूं तो जार एकबर करके देख लिए थे तो टैन इन वर्स ओफ एकोज एक्स माइनस बी साइन एक्स डिवाइड बाए बी कोज एक्स बड़ा डिवीजन बी कोज एक्स प्लस ए साइन एक्स डिवाइड बाए बी कोज एक्स अब इसको इसके निचे लिख रहा हूं इसको इसके निचे लिख रहा हूं तो टैन इन वर्स ओफ a cos x divided by b cos x minus b sin x divided by b cos x divided by इसको इसके नीचे तो b cos x upon b cos x plus a sin x upon b cos x अब इसको इसके काड़ दो आप लोग तो cos से cos कर जाएगा यहाँ पर b से b कर जाएगा और यहाँ पर b cos से b cos कर जाएगा और यहाँ पर कुछ नहीं ठीक है अब इसी चीज को आगे देखते हैं हमार पास क्या निकल क्या आते हैं यहाँ पर सामने तो क्या निकल क्या आपके पास 10 inverse of a by b minus 10x sign upon में cause आपका क्या होता है 10x divided by 1 plus a by b into 10x तो यह आपके पास निकल के हाँ पर आ जाता है ठीक है अब इसी चीज को आप देखो धंसे 10 inverse a minus b इस पूरियों का ऐसा कंसिडर कर लो 10 inverse of a minus b upon में 1 plus a b तो यह क्या फामला हो जाएगा आपका 10 inverse of a minus 10 inverse of b तो इस इस दी 10 inverse of a which is a by b minus 10 inverse of b तो यह ते टेंसे टेंसे आपका कैंसल हो जाएगा तो आंसर इस 10 inverse of a by b minus x तो यह आपका अंसर आजा है इसका तो ऐसे आपको करने होते हैं यह कुश्चन आप चेक कर सकते हो क्या क्या पात्स का क्या बार ज